दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम पदार्थ के बारे में जानेंगे। पदार्थ क्या होता है, पदार्थ का प्रयोग करके देखेंगे कि पदार्थ कैसे छोटे छोटे कणों से कणों से मिलकर बना होता है। तो हम सबसे पहले पदार्थ के बारे में जानेंगे। पदार्थ की पढ़ाई बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यदि आप विज्ञान की पढ़ाई कर रहे हैं, कक्षा छः में है, सात में है, आठ में है, दस में है, ग्यारह में है, बारह में है, किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं, तो विज्ञान की समझ के लिए पदार्थ की जानकारी होना अति आवश्यक है। बिना पदार्थ की जानकारी के हम साइंस की पढ़ाई ठीक से नहीं कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले यह जानते हैं कि पदार्थ क्या है। पदार्थ, आप पार्क में गए होंगे, आपने पार्क में देखा होगा, झूला देखा होगा, आप पार्क में फूल देखे होंगे, पेड़ पौधे और मूर्तियाँ, स्टैचू देखे होंगे, जानवरों का स्टैचू देखे होंगे। यानी हमारे सामने जो वस्तुएँ दिखाई देती हैं वे सभी पदार्थ हैं, जो नहीं दिखाई देती हैं वे भी पदार्थ हैं। जिस तरह से मार्कर, जिस तरह से हमारा ये माइक, जिस तरह से हमारा हैट और जिस तरह से हमारा ये टी शर्ट, ये हमारा शरीर, जो हम सांस ले रहे हैं ऑक्सीजन और जो सांस छोड़ रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड, ये सभी पदार्थ हैं। यानी हमारे आसपास, हमारी आँख के आसपास, हमारे कान के आसपास जो कोई वस्तुएं हम देख रहे हैं, जो कोई सामग्री हमारे साथ दिखाई दे रही है, सभी पदार्थ कहलाते हैं। कहने का मतलब हो है कि इस पृथ्वी पर पदार्थ से ही वस्तुओं का निर्माण हुआ है। जैसे कोई सजीव वस्तु हो या निर्जीव वस्तु हो, पदार्थ के द्वारा ही उसका निर्माण हुआ है। माना जाता है कि मनुष्य का निर्माण पांच तत्वों से हुआ है, जीव का निर्माण पांच तत्वों से हुआ है। भारतीय दर्शन में बताया गया है कि जीव का निर्माण, मनुष्य का निर्माण पांच तत्वों से हुआ है। पृथ्वी, अग्नि, पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु और आकाश, ये पांच तत्वों से मनुष्य का शरीर बना है। इस तरह से पदार्थ जो होता है, ये हमारा पदार्थ, हमारे आसपास के जो सभी चीज़ें उपस्थित है वे सभी पदार्थ कहलाती हैं। अब हम प्रयोग के द्वारा जानेंगे कि पदार्थ कैसे कणों से मिलकर बना होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक गिलास या बीकर लेंगे और इस बीकर में पानी रख लेंगे। प्रयोग के लिए एक गिलास लेंगे और इस गिलास में पानी रख लेंगे और इस गिला गिलास में पानी रख लेंगे और उसमें कुछ नमक के अणु डालेंगे। तो हम जानते हैं कि बीकर के अंदर या गिलास के अंदर जो पानी का अणु होता है ऐसे दूर दूर होता है और पानी के अणुओं के बीच जगह होती है। और जब हम उस गिलास में नमक का कुछ, नमक की कुछ मात्रा, इतनी मात्रा नमक लेकर डालते हैं तो जा कर के ये नमक बीकर या गिलास के नीचे बैठ जाता है। और उसके बाद हम क्या करते हैं, इसे पेंसिल से या जो है किसी स्टिक से या छड़ी से घुमाते हैं या कुछ देर तक रहने देते हैं तो हम देखते हैं कि ये जो नमक के छोटे छोटे अणु थे जो हम देख रहे थे, यदि नमक हमारे हाथ पे रखा हो तो हम आँख से देख सकते हैं, लेकिन वो नमक के अणु यदि पानी में घोल दिए गए और उस तरह से यदि पानी में पूर्ण पूर्ण रूप से घुल जाते हैं, जल में पूर्ण रूप से नमक के अणु घुल जाते हैं तो हम आँख से नहीं दिखाई देते हैं। और हमारे ये अणु जो होते हैं, ये जो नमक के अणु नीचे जो बैठे थे, ये पानी में पूर्ण रूप से फैल जाते हैं और जल के अणुओं के बीच में छिप जाते हैं, गायब हो जाते हैं। यानी जो है हमारा नमक क्या है, एक पदार्थ है। नमक क्या है, पदार्थ है। और वो कण जो है हम हाथ पे रखते हैं तो दिखाई देता है, लेकिन जब पानी में घोल देते हैं तो हमारा वही नमक का कण, नमक का कण या नमक पदार्थ दिखाई नहीं देता, क्योंकि जब वो दिखाई दे रहा था तो उसका आकार बड़ा था, जब वो पानी में घुल गया तो छोटा आकार हो गया। कहने का मतलब है यदि हम इसी पानी और नमक के मिले हुए किसी बर्तन में यदि पानी और नमक मिला है, उसको देर तक गर्म करते हैं या धूप में रख देते हैं तो उसमें से नमक हमको दिखाई देने लगता है। कहने का मतलब है नमक या कोई पदार्थ सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है। यानी वही नमक हमको जब समुद्र में नमक कैसे निकाला जाता है, समुद्र के पानी को इकट्ठा कर लिया जाता है और उस पानी को धूप में सुखाया जाता है, तो उस पानी में से जो उस पानी में जो नमक होता है नीचे बैठ जाता है और पानी ऊपर उड़ जाता है और उस नम, नमक को जेसीबी मशीन से खोद खोद करके हम लाते हैं और उसका यूज़ किया जाता है, बोरा में भर भर के बेचा जाता है। कहने का मतलब है नमक एक पदार्थ है जो छोटा से छोटा बड़ा पदार्थ है, बड़ा इतना बड़ा होता है, नमक का साइज इतनी बड़ी होती है, उसको पीसने के बाद छोटा हो जाता है और उसके बाद क्या हो जाता है नमक, और यदि हम पानी में घोलते हैं तो और छोटा हो जाता है। यानी कहने का मतलब है कोई पदार्थ सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है। इसी तरह सोना है, सोना भी, सोने के भी अणु होते हैं, वो भी छो पर, परमाणु होते हैं। सोना एक पदार्थ है, उसके अणु होते हैं, परमाणु होते हैं, वो बहुत छोटे होते हैं जो हमारी आँखों से नहीं दिखाई देते हैं। प्रत्येक पदार्थ सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है। जिस तरह से हम नमक को या चीनी को हाथ पे रख करके देख सकते हैं, यदि चीनी पानी में घुला हो तो हम देख नहीं सकते। यदि हम चाय पीते हैं, कभी-कभी हमारे चाय में चीनी की मात्रा बहुत कम होती है, गलती से कम होता है तो हम कहते हैं चाय मीठी नहीं है, लेकिन उसमें दिखाई नहीं देता। यदि हम उसमें चीनी डालते हैं अपने कप में और चम्मच से हिलाते हैं या नहीं भी हिलाते हैं तो धीरे-धीरे, क्योंकि कोई भी पदार्थ है उसके पानी का कण है, पानी है या चाय है, उसके अणु आपस में गतिशील होते हैं। यदि उसमें चीनी डालते हैं तो थोड़ी देर बाद चीनी घुल जाता है और फिर हमको बिना हम देखे हम आँख से देख नहीं सकते, लेकिन जीभ हमारा टेस्ट बताती है कि यह चाय आपकी मीठी है या कम मीठी है, उसका स्वाद बताती है। ये स्वाद क्यों आता है? क्योंकि चीनी की मिठास हमारे जीभ पर स्पर्श करती है, यानी चीनी एक छोटा पदार्थ है और सूक्ष्म कण है और वो इसी तरह चीनी सूक्ष्म पदार्थों से मिलकर बनी होती, सूक्ष्म कणों से मिलकर बनी होती है। इस तरह प्रत्येक वस्तु सूक्ष्म कणों से, प्रत्येक पदार्थ सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है।